nsgcommando देश की का विशेष सुरक्षा इकाई है। इस फोर्स का इस्तेमाल अक्सर बहुत ज़्यादा संवेदनशील और जोखिम भरे ऑपरेशनों के लिए किया गया है। आमतौर पर nsgcommando को आतंकवाद विरोधी ऑपरेशनों, हाईजैक, मास किडनैपिंग और हाई प्रोफाइल सुरक्षा स्थितियों से निपटने के लिए तैनात किया जाता है। चलिए अब जानते हैं कि अगर कोई nsgcommando किसी आम इंसान को गोली मार दे तो उस पर किस तरह से कार्रवाई होगी। इसके साथ ही ये भी जानेंगे कि इस तरह के मामलों में nsgcommando के ऊपर जो कार्यवाही होगी वो सिविल कोर्ट में होगी या आर्मी कोर्ट में। आपको बता दें, nsgcommando भारतीय सशस्त्र बलों और केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों से लिए गए विशेष जवान होते हैं, जिन्हें आतंकवाद से लड़ने और विशेष सुरक्षा के लिए तैयार किया जाता है। nsgcommando को आमतौर पर blackcatcommando के नाम से भी जाना जाता है। इनकी ट्रेनिंग, अनुशासन और हथियारों के इस्तेमाल की क्षमता आम सुरक्षा बलों की तुलना में कहीं ज़्यादा होती है। हालांकि इसके बावजूद भी अगर nsgcommando किसी गैर कानूनी हरकत में शामिल हो या किसी की हत्या कर दे तो उसे भारतीय कानून के तहत ही जिम्मेदार ठहराया जा सकता है। अगर nsgcommando ऑफ ड्यूटी के दौरान किसी कारण से किसी आम इंसान को गोली मार दे तो उस पर भी कार्रवाई उसी तरह से होगी जैसे किसी आम भारतीय नागरिक पर होती है। यानी nsgcommando की गोली से किसी व्यक्ति की मौत हो जाए तो nsgcommando पर धारा 302 के तहत केस दर्ज होगा। भारतीय न्याय संहिता में ये धारा अब 103 हो गई है। अगर nsgcommando दोषी पाया गया तो उसे भी उतनी ही सजा होगी जितनी किसी आम इंसान को होगी। अगर nsgcommando किसी ऑपरेशन के दौरान गलती से किसी आम इंसान को गोली मार दे और ऐसे में आम इंसान की मौत हो जाए तो उस स्थिति में मामले को देखते हुए सिविल कोर्ट इस पर खुद संज्ञान ले सकता है। दरअसल आर्मी कोर्ट में सिर्फ सेना के जवानों पर कार्रवाई होती है। nsgcommando सेना के अंतर्गत नहीं आते। इसमें भारतीय सेना के जवान भर्ती भी नहीं होते हैं। इस स्पेशल फोर्स की रिपोर्टिंग गृह मंत्रालय को होती है, जबकि भारतीय सेना रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है।